अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। मतलब अगर आप सऊदी से छुट्टी पर जा रहे हो तो आपको क्या सावधानी बरतना चाहिए और अगर आप दोबारा अपना सफ़र करते हो तो आपके लिए क्या रूल्स है। मतलब काफ़ी लोग ये सोच रहे हैं कि हमने बूस्टर डोज लगवाई है या इंडिया में हमने वैक्सीन लगवाई है या सऊदी अरब में वैक्सीन लगवाई है, चौदह दिन किसी कंट्री में है, तो हमें यहाँ पर आगे किस तरह से सफ़र करना है, क्योंकि छुट्टी पर जाने से पहले आपको इन बातों को ध्यान रखना है अगर आप अभी अपना सफ़र करना चाहते हो। इसके साथ और जो भी रिलेटेड अपडेट हो अपडेट भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले वैक्सीन की बात कर लेते हैं। अगर आपने अपने देश में दो वैक्सीन लगवाई है या एक वैक्सीन लगवाई है या सऊदी अरब में एक वैक्सीन लगवाई है या दो वैक्सीन लगवाई है या बूस्टर डोज ली है, तो यहाँ पर लगभग लगभग सभी लोगों के लिए एक ही रूल्स है। अगर आप दोबारा अपना सफ़र करते हो या चौदह दिन किसी तीसरी कंट्री में बिता चुके हो और अब दोबारा सफ़र करते हो तो भी आपके लिए सेम रूल्स है। तो यहाँ पर आपको क्या करना ज़रूरी है, गवर्नमेंट की तरफ से क्या कहा गया है। दोस्तों अगर पूरी तरह से बात करें तो जो लोग अपना सफ़र कर चुके हैं एक बार और दोबारा अब अपना सफ़र करना चाहते हैं, मतलब अगर आप इंडिया से सऊदी अरब जा चुके हो, फंसे थे, लेकिन अब यहाँ पर फिर दोबारा आप सऊदी अरब से अपने देश जाना चाहते हो, इंडिया में या किसी भी देश में, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, इसके लिए स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से क्या अपडेट दिया गया है। तो हम आपको बता दें कि अगर आपने किसी भी कंट्री में वैक्सीन लगवाई है, चाहे आप इंडिया में लगवाई हो या सऊदी अरब में लगवाई हो, कोई वैक्सीन लगवाई हो, लेकिन ये आपको बात ध्यान रखना है कि अपनी कंट्री में आपको बूस्टर डोज नहीं लेना है। अगर आप सऊदी अरबिया से जुड़े हुए हो, सऊदी अरब का सफ़र करना चाहते हो, तो आपको सऊदी अरबिया में ही बूस्टर डोज लगवानी है। अगर बूस्टर डोज लगवा लेते हो उसके बाद में आपको सहती एप्लीकेशन में एक तरह से इम्यून रखना है, मतलब जो सिस्टम है उसके तहत अपडेट रहना है, तवक्कलना अपडेट रखना है। तो ये दो एप्लीकेशन है जहां पर आपको एक तरह से अपडेट करना है और पूरी तरह से ग्रीन रहना है और आपको बूस्टर डोज लगवाना है। फिर आप अगर दोबारा सफ़र करते हैं तो ना ही आपको किसी तीसरी कंट्री में रहना है, ना ही आपको सऊदी अरब में क्वारंटाइन किया जाएगा, ना ही आपको कहीं भी क्वारंटाइन किया जाएगा। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, आप दोबारा अपना सफ़र आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें।